Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आपके लिए मैं लेके आई हूँ फिजिकल एजुकेशन की बेस्ट प्रैक्टिस सेट। जैसा कि आप जानते हैं, मेरे चैनल में फिजिकल एजुकेशन के किसी भी स्टेट की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे वीडियोज हैं। चाहे आप थ्योरी सेशन देखना चाहते हैं, चाहे एमसीक्यू देखना चाहते हैं, चाहे चैप्टर वाइज एमसीक्यू देखना चाहते हैं, चाहे प्रीवियस ईयर एमसीक्यू के क्वेश्चन आंसर लगाना चाहते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपका एमपी टेट का एग्जाम आपके पास है, जिसके लिए आपके पास टाइम नहीं है, उसको देखते हुए मैं आपके लिए डेली बेसिस पे प्रैक्टिस सेट लेके आई हूँ। जैसा कि दोस्तों दो तीन दिन में वीडियो नहीं डाल पाई थी किसी कारणवश, अब आपका एक भी दिन वीडियो गैप नहीं होगा, आप लगातार देखते रहिए और बेस्ट प्रैक्टिस कीजिए और सेल्फ स्टडी भी करिए और आपका हंड्रेड परसेंट सफलता होगा। बस मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं एक दिन में दो वीडियोज डालूंगी जिससे आपके सभी चैप्टर खत्म कर सकूं परीक्षा से पहले। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर क्रिया विज्ञान के में अध्ययन किया जाता है। तो जैसे कि दोस्तों शरीर क्रिया विज्ञान में मानव शरीर के अंगों की क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। वही वो पूछता है शरीर रचना विज्ञान में, तो मानव शरीर के संरचना का अध्ययन किया जाता है। क्रिया विज्ञान में मानव शरीर के अंगों की क्रियाएं किस प्रकार से हमारे शरीर में कार्य करती है उसका अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस कोशिकांग को ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है? तो उसे हम कहते हैं गोल्जी काय जो होता है वह ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है। यातायात परिवहन इसको बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यह जो ऊर्जा होता है, प्रोटीन होता है कोशिकाओं से, वह उस स्थान पर ले जाता है जहां जिस अंग को उसको आवश्यकता होती है, इसलिए इसको ट्रैफिक पुलिस यानी यातायात परिवहन केंद्र भी बोला जाता है गोल्जी काय को। नेक्स्ट है, कोशिका का नियंत्रण केंद्र है। तो दोस्तों न्यूक्लियस जो है यानी कि केंद्रक जो है वो कोशिका का नियंत्रण केंद्र होता है। जितने भी कोशिका की क्रियाएं होती है वो सभी चीजों का नियंत्रण करता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक। और केंद्रक के अंतर्गत ही क्रोमेटिन जालिका होती है जो लंबे धागों के समान होती है, जो आगे चल करके डी एन ए और आर एन ए बनाती है और क्रोमोसोम्स बनाती है। वही क्रोमोसोम्स डी एन ए का रूप धारण करती है, उसमें डी एन ए और आर एन ए पाया जाता है। डी एन ए जो है डी एन ए और हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। डी एन ए से जीन का निर्माण होता है जो अनुवांशिक सूचनाओं का वाहक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया यह भी कहलाता है। तो दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह कहते हैं, पावर हाउस ऑफ एनर्जी कहा जाता है दोस्तों इसको, क्योंकि जो हमारा श्वसन जो है संपन्न होता है वो कोशिका में ही संपन्न होता है। जो हमारा ब्लड होता है, पल्मोनरी धमनी जो होता है, हमारे फेफड़ों में जाकर के शुद्ध होकर के ऑक्सीकृत होकर के हमारे हृदय से महाधमनी से समस्त अंगों में भेजा जाता है और उस अंगों के द्वारा जो हमारे आर बी सी में हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को लेकर के सीधे चला जाता है कोशिका में। कोशिका में जाने के बाद कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत टू एटी का निर्माण होता है एक ग्लूकोज के जारण से और टू पायरुविक अम्ल चला जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में, और माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के जो ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन प्रक्रिया होती है, जो भोजन होता है उसका ऊर्जा में परिवर्तन होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, जिसे क्रेब्स चक्र बोला जाता है, और यही जिसमें छत्तीस ए टी पी का निर्माण होता है। इस प्रकार एक एक ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीडेशन से अड़तीस ए टी पी का निर्माण होता है, यानी भोजन को ऊर्जा में कन्वर्ट करता है माइटोकॉन्ड्रिया, इसीलिए इसको कहा जाता है कोशिका का ऊर्जा केंद्र। नेक्स्ट दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको आत्महत्या की थैली भी कहते हैं? दोस्तों लाइसोसोम्स जो होता है इसमें अपघटक एंजाइम होते हैं जिसे हम पाचन बैग भी कहते हैं, और आत्महत्या की थैली इसलिए कहा जाता है लाइसोसोम्स की जब आपके कहीं की जो कोशिका खराब हो जाती है या पूरी कोशिका ही समाप्त हो जाती खराब हो जाती है तो लाइसोसोम्स जो होता है उसमें जल अपघटक एंजाइम होती है वो फट जाता है और पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है, उसी को इसीलिए इसको कहा जाता है आत्महत्या की थैली। दोस्तों इसको कई नामों से जाना जाता है। आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं तो लाइसोसोम, पाचन बैग किसे कहते हैं, डाइजेस्टिव बैग किसे कहते हैं तो लाइसोसोम, एटम बम किसे कहते हैं पाचन का तो लाइसोसोम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मा में कितने परसेंट पानी होता है? जैसे कि दोस्तों हमारा जो ब्लड होता है वह दो प्रकार का होता है, एक प्लाज्मा होता है, एक ब्लड सेल्स होता है। प्लाज्मा जो होता है इसमें नब्बे परसेंट जो है आपका जल पाया जाता है, और दूसरा प्रकार में ब्लड सेल्स होता है जिसमें आर बी सी, डब्ल्यू बी सी और प्लेटलेट्स होता है। तो इसमें नब्बे परसेंट आपका जल पाया जाता है और नौ परसेंट आठ से नौ परसेंट आपका प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट है, कोशिका का ऊर्जा घर किसको कहा जाता है? तो अभी जस्ट आप इससे पहले आपने आंसर दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, यानी कि ऊर्जा गृह कहा जाता है।
नेक्स्ट दोस्तों ऊतक किसे कहते हैं? तो ऊतक जैसे दोस्तों एक एक ईंट से दीवार का निर्माण होता है और एक एक दीवार से कमरे का निर्माण होता है और एक एक कमरे से एक मकान बनता है, उसी प्रकार एक एक कोशिका से ऊतक का निर्माण होता है और ऊतकों से अंग का निर्माण होता है, अंगों से हमारे संपूर्ण शरीर का निर्माण होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समान रचना और समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक यानी टिश्यू कहा जाता है और टिश्यू को अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका के किस भाग को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है? तो दोस्तों बार बार एक क्वेश्चन पूछ रहा है, पावर हाउस ऑफ सेल किसे कहा जाता है? तो घुमा घुमा के वही क्वेश्चन पूछता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया के एक क्वेश्चन हर बार रहता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, हमारी हमारा शरीर असंख्य छोटी जीवित इकाइयों का बना होता है जिन्हें कहते हैं, तो दोस्तों उसे हम कोशिका कहते हैं। नेक्स्ट है, इनमें से किस आधार पर प्रत्येक व्यक्ति को पहचाना और उनमें अंतर किया जा सकता है? तो वो होता है डी एन ए जांच द्वारा। नेक्स्ट है, शरीर पर बढ़ता हुआ रक्त का आघात और कोशिका के मेटाबॉलिज्म का बढ़ा हुआ दर दर्शाता है, तो यह ऊष्मा को दर्शाता है। नेक्स्ट है, कोशिका का श्वसन यह नियंत्रण करता है, तो दोस्तों कोशिका का श्वसन को नियंत्रण करता है माइटोकॉन्ड्रिया। ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जिसे कहते हैं, तो दोस्तों कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है उसे हम साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य कहते हैं। नेक्स्ट है, कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? तो राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। नेक्स्ट है, कोशिका के किस अंग को सेलुलर गार्बेज ऑफ डिस्पोजल कहा जाता है? दोस्तों तो पाचन बैग सेलुलर गार्बेज डिस्पोजल बोला जाता है लाइसोसोम को। नेक्स्ट है, कोशिका शरीर से नाड़ी संवेदन का संचार किसकी सहायता से होता है? तो कोशिका के शरीर से जो नाड़ी संवेदन का संचार होता है दूसरे न्यूरॉन्स में वो होता है एक्सॉन के द्वारा, और जो डेंड्राइट्स होता है वो संदेशों को सेल बॉडी की ओर ले जाता है।
नेक्स्ट है पेशीय तंत्र यानी मस्क्यूलर सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन है कि अस्थि मांसपेशी की संकुचनशील इकाई क्या है? तो जो मायोफाइब्रिल होता है यानी कि जो पेशीय तंतु होता है वो होता है आपका। नेक्स्ट है कॉफ मसल्स यानी पिंडली मांसपेशी का वैज्ञानिक नाम है, तो ये होता है गैस्ट्रोनीमियस मसल्स। नेक्स्ट है वह पेशी जो सिर को घुमाती है, तो इसमें है स्टर्नोक्लेडोमास्टॉइड, स्प्लेनियस कैपिटस, लॉन्गिसिमस कैपिटस, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों ये सभी पेशियां जो होती है वो सिर को घुमाने का कार्य करती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है व्यायाम के दौरान मांसपेशियों की सिकुड़न को किसके उपभोग द्वारा रोका जा सकता है? तो इसको कम वसा वाला कैल्शियम युक्त आहार लेकर के, पोटेशियम युक्त भोजन लेकर के, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन युक्त जल लेकर के, इन सभी के द्वारा मांसपे व्यायाम के द्वारा मांसपेशियों के सिकुड़न को यानी जो दर्द होता है और जो खिंचाव होता है उसको रोका जा सकता है। नेक्स्ट है मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? तो कुल छह सौ उनतालीस मांसपेशियां पाई जाती है हमारे शरीर में। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी मांसपेशी मसल्स कमर की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है दोस्तों? तो जो हमारे कमर या कूल्हे की सबसे चौड़ी मांसपेशी होती है वह होती है ग्लूटियस मैक्सिमस। तो यहाँ पे कोई भी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है किस विटामिन की कमी से रात्रि का अंधापन होता है? तो ये आप सब लोग जानते हैं रतौंधी जो होता है नाइट ब्लाइंडनेस, ये विटामिन ए की कमी से होता है। सबसे ज्यादा विटामिन ए गाजर में पाया जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा, इसको ग्रोथ विटामिन भी बोला जाता है। नेक्स्ट है मानव शरीर में सर्वाधिक शक्तिशाली मांसपेशी कौन होती है? तो दोस्तों हमारे जबड़े की जो मैंडिबल मांसपेशी होती है वो होती है सबसे शक्तिशाली मांसपेशी, निचला जबड़ा का। नेक्स्ट है मानव शरीर में मांसपेशियों के प्रकार है दोस्तों, तीन प्रकार की मांसपेशियां होती है, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री और कार्डियक मसल्स, यानी रेखित, अरेखित और हृदय पेशियां। नेक्स्ट मांसपेशियों को सुदृढ़ और सुडौल रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है दोस्तों? तो यह व्यायाम है, भोजन है, विश्राम है, ये तीनों के तीनों सबसे महत्वपूर्ण कारक है।
नेक्स्ट है पेशियों में ऐंठन यानी कि स्टिफनेस कारण है, तो पेशियों में ऐंठन का कारण है पेशियों में खिंचाव। नेक्स्ट है टेलर्स मसल्स का नाम है, तो दोस्तों सार्टोरियस मसल जो हमारी जांघ पे होती है, रिबन के आकार की पतले पट्टे की तरह हमारे कुल्हे और जांघ में जुड़ी रहती है, हमारे जांघ को यानी को श्रोणी को मोड़ने के काम आती है, ये होता है आपका सार्टोरियस मसल्स, और घुटने को प्रसार करने में काम आती है। नेक्स्ट है खेलकूद की सभी गतिविधियों के लिए बुनियादी घटक कौन सा है दोस्तों? तो खेलकूद की जितनी भी गतिविधियां हैं उस सबके लिए बुनियादी घटक है मस मांसपेशीय क्षमता यानी कि मस्कुलर स्ट्रेंथ जो है वो सबसे बेहतर होना चाहिए। नेक्स्ट है मांसपेशियों को सुदृढ़ व सुडौल रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन है? तो यह आपका व्यायाम, भोजन और विश्राम, तीनों चीज होना चाहिए, तब आपका मांसपेशी सुदृढ़ और सुडौल बना रहेगा। नेक्स्ट है कुहनी की संधि को मोड़ने यानी फ्लेक्शन विस्तार यानी एक्सटेंशन, मोड़ने को फ्लेक्शन कहते हैं और विस्तार को एक्सटेंशन कहते हैं। तो कोहनी की संधि को फ्लेक्शन एक्सटेंशन यानी मोड़ने और विस्तार करने में कौन सी मांसपेशी सहायक होती है? तो जैसा कि आपको पता है कि मोड़ने में हमारा बाइसेप्स मसल जो ऊपरी ह्यूमरस हड्डी के ऊपर होती है एंड ट्राइसेप्स मसल जो है ह्यूमरस हड्डी के पीछे होती है, जो एक्सटेंशन या विस्तार करने में काम आती है। यानी कि कोहनी की संधि को फ्लेक्शन एक्सटेंशन करने में बाइसेप्स और ट्राइसेप्स मसल्स कार्य करती है। नेक्स्ट है मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? तो ग्लाइकोजन के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है। नेक्स्ट है शरीर की सबसे मजबूत स्नायु कौन सी है दोस्तों? यह होता है आपका रेक्टस फेमोरिस, जो हमारे जांघ की हड्डी मांसपेशी है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइए। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।